नमस्कार, VKB news की आज की Special Story में मैं ऐश्वर्या शिंदे आपका तहे दिल से स्वागत करती हूँ। भारत को उत्सवों का देश कहा जाता है और हर उत्सव का अपना एक अलग ही महत्व होता है और ऐसे ही एक त्योहार के बारे में आज हम जानेंगे, जिस त्योहार का नाम है रक्षाबंधन। भारतीय धर्म संस्कृति के अनुसार रक्षाबंधन का त्योहार श्रावण माह की पूर्णिमा को मनाया जाता है। यह त्योहार भाई बहन को स्नेह की डोर में बांधता है। इस दिन बहन अपने भाई के मस्तक पर टीका लगाकर रक्षा का बंधन बांधती है, जिसे राखी कहते हैं। ये एक हिंदू व जैन त्योहार है जो प्रतिवर्ष श्रावण मास की पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। श्रावण में मनाए जाने के कारण इसे श्रावणी या सावनी या सलूनो भी कहते हैं। रक्षाबंधन में राखी या रक्षा सूत्र का सबसे अधिक महत्व है। राखी कच्चे सूत जैसे सस्ती वस्तु से लेकर रंगीन कलावे, रेशमी धागे तथा सोने या चांदी जैसी महंगी वस्तु तक की हो सकती है। बाजारों में राखियों की बिक्री शुरू हो चुकी है और दुकानों में कई प्रकार की राखी देखने मिल रही है। लोगों में भी राखियां खरीदने के लिए उत्साह नजर आ रहा है। कई इलाकों में राखी की दुकानें लग गई है, जहां रंग बिरंगी नई राखियां खरीदी जा रही है। रक्षाबंधन भाई बहन के रिश्ते का प्रसिद्ध त्योहार है। रक्षा का मतलब सुरक्षा और बंधन का मतलब बाध्य है। रक्षाबंधन के दिन बहनें भगवान से अपने भाइयों की तरक्की के लिए प्रार्थना करती है। राखी सामान्यतः बहनें भाई को बांधती है, परंतु ब्राह्मणों, गुरुओं और परिवार में छोटी लड़कियों द्वारा सम्मानित संबंधियों जैसे पुत्री द्वारा पिता को भी राखी बांधी जाती है। कभी-कभी सार्वजनिक रूप से किसी नेता या प्रतिष्ठित व्यक्ति को भी राखी बांधी जाती है। रक्षाबंधन के दिन बाजार में कई सारे उपहार बिकते हैं। उपहार और नए कपड़े खरीदने के लिए बाजारों में लोगों की सुबह से शाम तक भीड़ होती है। घर में मेहमानों का आना जाना रहता है। रक्षाबंधन के दिन भाई अपने बहन को राखी के बदले कुछ उपहार देते हैं। रक्षाबंधन एक ऐसा त्योहार है जो भाई बहन के प्यार को और मजबूत बनाता है। इस त्योहार के दिन सभी परिवार एक हो जाते हैं और राखी, उपहार और मिठाई देकर अपना प्यार साझा करते हैं। भाई बहन के प्यार का पर्व रक्षाबंधन को लेकर बाजार में राखी का बाजार सजने लगा है। राखी की खरीदारी के लिए दुकानों पर महिलाओं की भीड़ लगनी शुरू हो गई है। पिछले दो वर्षों से कोरोना को लेकर राखी का उत्सव हर्षोल्लास के साथ नहीं मनाया गया, लेकिन इस वर्ष सब कुछ ठीक रहने से रक्षाबंधन को लेकर बहनों में उत्साह भरा हुआ है। अभी से ही बहनें भाई के कलाई पर राखी बांधने के लिए खरीदारी शुरू कर दी है। वहीं दूर दराज रहने वाले भाइयों को डाक के माध्यम से राखी भेजने का काम भी बहनें शुरू कर दिया है।
रक्षाबंधन पर्व हिंदू धर्म में मुख्य त्योहार शामिल है। पंचांग के अनुसार रक्षाबंधन पर्व सावन महीने के पूर्णिमा को मनाया जाता है। ये पर्व भाई बहन के स्नेह और प्रेम का प्रतीक माना गया है। राखी बांधते समय बहन अपने भाई के लिए लंबी उम्र की कामना करके साथ स्वस्थ जीवन के लिए ईश्वर से प्रार्थना करती है। वहीं भाई भी बहन को जीवन भर रक्षा करने का वचन देकर उपहार देते हैं। बाजार में राखी की दुकानें सज गई है। सिंथेटिक राखी से लेकर सिल्वर और गोल्ड की भी राखी बाजारों में उपलब्ध है। दुकानदार राजकुमार ने बताया कि बाजार के अधिकतर दुकानों में राखी की बिक्री शुरू हो गई है। राखी खरीदने के लिए महिलाएं पहुंचने लगी है। दुकानदार भी राखी की अधिक बिक्री होने से प्रसन्न दिखने लगे हैं। इस समय पर बाजार में पाँच रुपए से लेकर एक सौ रुपए तक की राखियां उपलब्ध है। जड़ी राखी, डोरी राखी, लुम्बा राखी और टाई राखी भी शामिल है। इन सभी राखियों में डोरी और जड़ी राखी की बिक्री अधिक हो रही है। इस समय लोगों की डिमांड पर चांदी राखी भी उपलब्ध है। दुकान में चांदी की तरह तरह के डिजाइन की राखियां भी उपलब्ध है। एक चांदी राखी की कीमत कम से कम छह से सात सौ रुपए तक है। पंडित उमा शंकर ने बताया कि सावन मास की पूर्णिमा ग्यारह अगस्त को सुबह दस बजकर अड़तीस मिनट से शुरू होकर बारह अगस्त को सुबह सात बजकर पाँच मिनट तक रक्षाबंधन है, लेकिन ग्यारह अगस्त को सुबह दस बजकर अड़तीस मिनट से रात्रि आठ बजकर इक्यावन मिनट तक भद्रा रहेगी। भद्रा पाताल में होने के कारण इसका दोष नहीं लगेगा। इस तरह ग्यारह अगस्त को दिन भर बहनें अपने भाई को राखी बांध सकती है। बारह अगस्त को पूर्णिमा सुबह सात बजकर पाँच मिनट तक रहेगी। इस दिन सूर्योदय सुबह पाँच बजकर बावन मिनट पर होगा। बारह अगस्त को भी सुबह सात बजे से पहले बहनें अपने भाई को राखी बांध सकती है। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में जनजागरण के लिए भी इस पर्व का सहारा लिया गया। श्री रविंद्रनाथ ठाकुर ने बंग भंग का विरोध करते समय रक्षाबंधन त्योहार को बंगाल निवासियों के पारंपरिक भाईचारे तथा एकता का प्रतीक बनाकर इस त्योहार का राजनीतिक उपयोग आरंभ किया। उन्नीस सौ पाँच में उनकी प्रसिद्ध कविता मातृभूमि वंदना का प्रकाशन हुआ, जिसमें वे लिखते हैं, हे प्रभु, मेरे बंगदेश की धरती, नदियाँ, वायु, फूल सब पावन हो। हे प्रभु, मेरे बंगदेश के प्रत्येक भाई बहन के उर अंतःस्थल अविच्छल, अभिव्यक्त एवं एक हो।
दर्श दरवर्षीप्रमाणे यावेळेस पण राखी खूप छान म्हणजे छान प्रकारे चालू आहे. जसे कस्टमर जसे येतात तसेच आहे. जसं दोन वर्षी कसे कस्टमर आलेच नाही ना, की दोन वर्षी त्यांना म्हणजे राख्या मिळाल्या नाही. यावर्षी कसं भर भरपूर व्हेरायटी आहेत, म्हणजे त्यांना कसं व्हेरायटी आहे आणि दोन वर्ष नाही भेटले, त्याकरता कस्टमरला कसं आहूस आहे की बा दोन वर्ष नाही बांधली बा, म्हणजे व्हेरायटी नाही मिळाल्या, सिम्पल बांधली. यावेळेस कस्टमर बोलतात की न्यू पॅटर्न दाखवा, मोतीची दाखवा किंवा स्टोनमध्ये अशा न्यू न्यू पॅटर्नमध्ये दाखवा असं बोलतात कस्टमर. यावेळेस नेमक्या मोत्यांच्या, स्टोनच्या, मोरवाल्या किंवा भरपूर जातात. नाही, यावेळी चायनाचं नाही, पूर्ण इंडियन आहे. चायनाचं काहीच नाही यावेळी, पूर्ण इंडियन आहे.
Maharashtra राज्य में ये त्योहार नारियल पूर्णिमा या श्रावणी के नाम से विख्यात है। इस दिन लोग नदी या समुद्र के तट पर जाकर अपने जनेऊ बदलते हैं और समुद्र की पूजा करते हैं। इस अवसर पर समुद्र के स्वामी वरुण देवता को प्रसन्न करने के लिए नारियल अर्पित करने की परंपरा भी है। यही कारण है कि इस दिन एक दिन के लिए मुंबई के समुद्र तट नारियल के फलों से भर जाते हैं। राजस्थान में राम राखी और चूड़ा राखी या लुम्बा बांधने का रिवाज है। राम राखी सामान्य राखी से भिन्न होती है। इसमें लाल डोरे पर एक पीले छींटों वाला फुन्ना लगा होता है। ये केवल भगवान को ही बांधी जाती है। चूड़ा राखी भाभियों की चूड़ियों में बांधी जाती है। जोधपुर में राखी के दिन केवल राखी ही नहीं बांधी जाती, बल्कि दोपहर में पद्मसर और मिनकानाडी पर गोबर, मिट्टी और भस्मी से स्नान कर शरीर को शुद्ध किया जाता है। इसके बाद धर्म तथा वेदों के प्रवचनकर्ता अरुंधति, गणपति, दुर्गा, गोभिला तथा सप्तर्षियों के दर्भ के चट बनाकर उनकी मंत्रोच्चारण के साथ पूजा की जाती है। उनका तर्पण कर पितृ ऋण चुकाया जाता है। धार्मिक अनुष्ठान करने के बाद घर आकर हवन किया जाता है। वहीं रेशमी डोरे से राखी बनाई जाती है। राखी को कच्चे दूध से अभिमंत्रित करते हैं और इसके बाद ही भोजन करने का प्रावधान है।
दर दरवर्षी कसे म्हणजे आता असं वाटतात लोकांना की कोरोना कोरोना झाला एवढे रेट वाढलेले आहे, पण असं काही नाही, तोच रेटमध्ये आहे. सर्वांना वाटतात की कमी बजेटमध्ये छान व्हेरायटी मिळाली पाहिजे बा, म्हणून त्यांना असं वाटते. पण कसं असते ना की चॉईसवर डिपेंड डिपेंड असते की चॉ आपली चॉईस कशावर आहे त्यावर डिपेंड असते. कस्टमर कसं बोलतात की बा कमी यामध्ये थोडं चांगलं दाखवा, पण जी ज्यांना जशा व्हेरायटीमध्ये जशा चॉईसमध्ये आवडेल त्याप्रमाणे ते घेतात.
तमिलनाडु, केरल, Maharashtra और उड़ीसा के दक्षिण भारतीय ब्राह्मण इस पर्व को अवनी अवित्तम कहते हैं। यज्ञोपवीतधारी ब्राह्मणों के लिए ये दिन अत्यंत महत्वपूर्ण है। इस दिन नदी या समुद्र के तट पर स्नान करने के बाद ऋषियों का तर्पण कर नया यज्ञोपवीत धारण किया जाता है। गए वर्ष के पुराने पापों को पुराने यज्ञोपवीत की भांति त्याग देने और स्वच्छ नवीन यज्ञोपवीत की भांति नया जीवन प्रारंभ करने की प्रतिज्ञा ली जाती है। इस दिन यजुर्वेदीय ब्राह्मण छह महीनों के लिए वेद का अध्ययन प्रारंभ करते हैं। इस पर्व का एक नाम उपक्रमण भी है, जिसका अर्थ है नई शुरुआत। वज्र में हरियाली तीज से श्रावणी पूर्णिमा तक समस्त मंदिरों एवं घरों में ठाकुर झूले में विराजमान होते हैं। रक्षाबंधन वाले दिन झूलन दर्शन समाप्त होते हैं। तो VKB news के आज की Special Story में हमने जाना रक्षाबंधन के महत्व के बारे में। फिर मिलेंगे किसी और ऐसे ही दिलचस्प Special Story के साथ। देखते रहिए VKB news. नमस्कार।